Next question है गाइस हमारा question number four from exercise 6.3। तो क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है कि फिगर, फिगर 6.3, 6.36 में, आ, क्यू आर अपॉन में Q S is equal to Q T upon में पी आर। तो क्यू आर अपॉन में Q S is equal to Q T upon में P R. Okay, that's interesting. So then, uh, angle 1 is equal to angle 2 भी है। ओके, तो शो करना हमें, uh, triangle PQS is similar to triangle TQR। तो कैसे प्रूफ करेंगे? तो सबसे पहले हम देखेंगे, हम लेंगे ट्रायंगल इसमें in triangle PQR, PQR इस ट्रायंगल को लेते हैं। कौन सा ट्रायंगल है? PQR। तो इसमें हमें गिवन क्या है, क्वेश्चन एंगल 1 is equal to angle 2। तो अगर एंगल 1 बराबर है एंगल 2 के, तो इसके जो अपोजिट साइड्स होंगी, एंगल 2 के अपोजिट साइड पी क्यू है, एंगल 1 की अपोजिट साइड पी आर है, तो यानी कि, अ, साइड पी आर है, तो यानी कि हम बोल सकते हैं P Q is equal to P R, P Q is equal to P R. क्यों? क्योंकि किसी भी ट्रायंगल में दो, दो एंगल्स के अपोजिट साइड्स बराबर होती है अगर एंगल्स बराबर हो, ठीक है। तो यानी कि हम बोल सकते हैं कि sides opposite to equal angles are equal, ठीक है। अगर कोई ट्रायंगल, सपोज कोई ट्रायंगल दे रखा है, अगर ये दोनों एंगल बराबर है तो इनके जो अपोजिट साइड्स होंगी ये भी आपस में बराबर होगी किसी भी ट्रायंगल में, ठीक है। सो यानी कि पी क्यू बराबर हो गया हमारे क्यू आर के। अब लेंगे हम इसमें ट्रायंगल, दो ट्रायंगल लेने वाले हैं। ट्रायंगल पी क्यू एस, कौन सा ट्रायंगल? पी क्यू एस, ये वाला triangle, and triangle T Q R, T Q R पहले लिया P Q S and then लिया टी क्यू आर, ठीक है। तो इसमें हमें सबसे पहले कौन सा एंगल बराबर है, तो आप देखोगे दोनों ही ट्रायंगल में हमारा जो एंगल क्यू है वो कॉमन है, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं angle 1 is equal to एंगल वन नहीं, angle P Q S is equal to angle T Q R and ये किसके बराबर है, एंगल वन के। दोनों एंगल हमारे वन है तो यानी कि बराबर है, तो हम कह सकते हैं इसका रीज़न कॉमन, ठीक है, कॉमन एंगल है और सेम एंगल है, आप कुछ भी डिसीजन दे सकते हैं। फिर दूसरा हमारा क्या है, एंड दूसरा हमारा क्या हो सकता है, दूसरा हमारा हो सकता है कि हमें क्वेश्चन में गिवन है क्यू आर अपॉन में क्यू एस, ठीक है, क्यू आर का है हमारा क्यू आर अपॉन में क्यू एस, क्यू आर के कॉरस्पॉन्डिंग साइड हमारी क्यू एस है, ठीक है, दूसरे ट्रायंगल की Q S, and Q T, Q T क्या हो गया हमारा, क्यू टी ये हो गया, एंड पी आर क्या होगा, पी आर के बराबर हमारा पी क्यू है, तो हम पी क्यू ले सकते हैं इंस्टेड ऑफ पी आर। अभी हमने प्रूफ किया ऊपर कि P Q is equal to P R है, तो हम बोल सकते हैं क्योंकि P Q is P R. तो देखो एक एंगल बराबर हो गया और दो कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो बराबर हो गया, तो जैसे ही बराबर हो जाता है ये चीज़ तो हम बोल सकते हैं triangle P Q S is similar है ट्रायंगल टी क्यू आर। किस क्राइटेरिया से, साइड एंगल साइड क्राइटेरियन से। अंडरस्टूड? तो ये चीज़ हो गई एंड यही हमें प्रूव करनी थी, दैट्स सिंपल। तो आप देखेंगे अगर आपको समझ में नहीं आ रहा, आप सपोज आपको ये देखो क्यू आर हमारा हो गया, क्यू आर हो गया हमारा बड़े वाले टी क्यू आर का ट्रायंगल का साइड क्यू आर, और इसकी कॉरस्पॉन्डिंग साइड क्या हमारी पी क्यू आर, इसमें कॉरस्पॉन्डिंग साइड कौन सी हमारी क्यू एस। तो इन दोनों का हमने रेशियो निकाला है, ठीक है, कॉरस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो। ऐसी क्यू टी हमारे बड़े वाले ट्रायंगल की साइड हो गई एंड पी क्यू हमारा हो गया पी, पहले इसमें हमें क्वेश्चन में गिवन है पी आर, लेकिन P R is equal to हमने अभी पी क्यू प्रूफ कराया तो मैंने पी क्यू आर को पी क्यू से रिप्लेस कर दिया, ठीक है, क्योंकि जो पी आर है हमारी वो साइड नहीं है हमारे पी क्यू एस के, पी क्यू एस जो ट्रायंगल है इसकी साइड नहीं है। तो आप इसमें क्या कर सकते हैं, अगर आपको समझ में नहीं आ रहा मैं आपको ट्रायंगल समझा के दिखा देता हूँ, क्योंकि ये थोड़ा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन बन सकता है आपके लिए अगर समझ में नहीं आ रहा। सपोज ये हमारा ट्रायंगल है ये हमारा ट्रायंगल है पी क्यू आर एंड दूसरा ट्रायंगल बना देता हूँ मैं टी क्यू। देखो ये सपोज है हमारा पी क्यू एस है और ये हमारा टी क्यू आर है। ये मैंने दोनों को ट्रायंगल को अलग अलग बना दिया, ठीक है। और इसमें ये एंगल वन है और ये भी एंगल हमारा वन है, ठीक है। तो अब क्या आया इसमें, हमें क्या करना होगा, कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो निकालना होगा। तो क्वेश्चन में हमें गिवन है, क्वेश्चन में हमें गिवन है कि जो हमारा पी क्यू है, सॉरी जो क्यू आर है हमारा, क्यू आर अपॉन में Q S is equal to, ये क्वेश्चन में हमें गिवन है, क्या गिवन है हमें क्वेश्चन में, क्या गिवन है कि क्यू आर अपॉन में Q S is equal to QT upon में पी आर, और पी आर को मैंने रिप्लेस कर दिया किससे, पी क्यू से, क्योंकि हमारा P R is equal to P Q है, तो यानी कि मैं इसे लिख सकता हूँ पी क्यू। अब देखो अब यहाँ तो क्यू आर हो गया हमारा इस ट्रायंगल का साइड और इसकी कॉरस्पॉन्डिंग साइड हमारी क्यू एस है, तो इन दोनों का रेशियो मैंने यहाँ लिख दिया है ना। एंड दूसरा हमारा क्यू टी, क्यू टी की कॉरस्पॉन्डिंग साइड है हमारी पी क्यू और ये हमारा इसके बराबर आ गया, हो गया ना बराबर। जैसे दो कॉरस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो बराबर रहता है एंड एक कॉरस्पॉन्डिंग एंगल बराबर हो जाता है, तो दो ट्रायंगल हमारे सिमिलर हो जाएंगे। और किस क्राइटेरिया से होंगे, बाय एस ए एस, ठीक है। सो या hope you get it guys and let's move to the fifth question.